Hello guys, welcome back to the channel. आज की Video Cyber Security की Playlist की यूनिट नंबर थ्री के बारे में होने वाली है। यूनिट नंबर थ्री में ऑलरेडी हम एक लेक्चर कवर कर चुके हैं जिसमें हमने tools and method use in cyber crimes उसके Introduction के बारे में बात किया था। पहला हमने टॉपिक उसमें Stages of an attack on network पढ़ा था। उसके बाद हमने प्रॉक्सी सर्वर एंड एनोनिमाइजर पढ़ा था, अ, जो कि यूनिट नंबर थ्री की फर्स्ट Video थी। अब इस Video में हम बात करने वाले हैं Phishing की। तो ये यूनिट नंबर थर्ड की सेकंड Video है। ओवरऑल थी हमारी Playlist में सिक्सटीन्थ लेक्चर होने वाला है। उससे पहले हमने जीरोथ लेक्चर में इसके Syllabus का भी डिस्कशन किया था। तो अब हम बात, बात करने वाले हैं Phishing की। तो Phishing जो है Cyber Security में बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, हम इसे शुरू से पढ़ते आ रहे हैं। अगर आप मेरी Playlist फॉलो कर रहे होगे तो यूनिट नंबर वन में और टू में हमने दोनों में इसको डिस्कस किया था। तो अब मैं इसका ओवरऑल एक कंक्लूजन बताने वाला हूँ। तो मेन थ्री पॉइंट है इसके Phishing के, जो कि आपको ओवरऑल पता होने चाहिए। पहला तो Phishing यूज होती है stealing personal and financial data. इस Phishing जब भी यूज होगी यूजर का पर्सनल और फाइनेंशियल डाटा, जैसे कि आ, उसका यूजर नेम और आईडी पासवर्ड, इसके लिए यूज होगी, या फिर फाइनेंशियल डाटा, क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन, इसके लिए यूज होता है, इन चीजों को स्टील करने के लिए यानी चुराने के लिए। Second, also infect also can infect system with viruses, यानी कि यूजर का जो भी कंप्यूटर सिस्टम होगा उसको वायरसेस के साथ इन्फेक्ट भी कर सकती है। And third, a method of online ID theft. ID माने आपकी आइडेंटिटी थेफ्ट करने का भी ये एक तरीका है। ठीक, तो आप जैसे कि इस फिगर में भी देख सकते हैं, ये एक साइबर क्रिमिनल है। ये जो Phishing जो वर्ड है इस F I S H I N G, उसी से निकल के आया है ये Phishing। तो आप देख सकते हैं इसमें जो साइबर क्रिमिनल है वो Phishing का यूज करके हमारे पर्सनल डाटा को स्टील करने का ट्राई कर रहा है। तो ये सिमिलर कंसेप्ट यही है। अब बात करते हैं Phishing की टेक्निकल डेफिनेशन की। तो phishing refers to an attack using mail program to deceive internet user into disclosing confidential information that can be then exploited for illegal purposes. तो Phishing एक ऐसे तरीके का अटैक है जिसमें जो साइबर क्रिमिनल है एक मेल यानी कि ईमेल का यूज करता है, जिसमें एक प्रोग्राम इंजेक्ट होता है, इंटरनेट पर उसे सेंड करता है, जिससे कि यूजर जो है अपनी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन, क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन, पर्सनल डाटा उसको एक्सप्लॉइट कर सके, उसको दे सके, ताकि वो इंफॉर्मेशन किसी भी इलीगल पर्पस के लिए यूज हो सके। तो Phishing की टेक्निकल डेफिनेशन ये है।
अब while checking electronic mail email one day a user finds a message from the bank threatening to close the bank account if he she does not reply immediately. तो इसमें एक बेसिक, बहुत ही बेसिक एग्जांपल दिया गया। एक दिन कोई भी यूजर, उसका नाम मान लेते हैं हम X Y Z, X Y Z user अपना ईमेल चेक कर रहा था, अ, रैंडमली, तो उसमें एक ईमेल उसको मिलता है जिसमें लिखा रहता है कि आपका जो बैंक अकाउंट है वो इमीडिएटली बंद हो जाएगा अगर आप इस पर रिप्लाई नहीं करोगे। तो although the message seem to be suspicious from the contents of the message, it is difficult to conclude that it is fake false email. हालाँकि उस ईमेल पर, ईमेल पर जो कंटेंट्स थे वो थोड़े फ्रॉडस्टर लग रहे थे, थोड़े सस्पिशियस लग रहे थे, बट उसको कंक्लूड कर पाना मुश्किल था कि वो फेक है या ओरिजिनल। तो उस पर एक लिंक भी अटैच थी, इसमें लिख रहा था अगर आपको अपना बैंक अकाउंट क्लोज नहीं करवाना तो इस इमीडिएटली इस लिंक को क्लिक करो। तो उस यूज़र ने, एक्स वाई जेड यूज़र ने उस लिंक को क्लिक करा, जिससे कि उसकी पर्सनल इंफॉर्मेशन, क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन उनके पास चली गई और कोई प्रोग्राम जो कि मैलिशियस प्रोग्राम था, मालवेयर जिसको बोलते हैं, वो उनके सिस्टम में इंस्टॉल हो गया। तो फिशिंग ये, ये, ये टेक्निक है। This message है other such message are example of phishing. ये मैसेज और ऐसे ही मिलते जुलते जो मैसेज होते हैं वो फिशिंग के एग्जाम्पल होते हैं। In addition to stealing personal financial data, मतलब मेन पॉइंट इसमें आपको यही तीन लिखने हैं, फिशिंग क्या क्या करता है। पहला तो आपका पर्सनल और फाइनेंशियल डाटा स्टील करता है, दूसरा आपके सिस्टम को वायरसेस के साथ इन्फेक्ट भी कर सकता है और आईडी थेफ्ट भी कर सकता है वेरियस केसेस में। तो मेन तीन जो पॉइंट मैंने आपको बताए यही होते हैं फिशिंग में। आपको फर्स्ट एंड सेकंड यूनिट में मैंने डिटेल में इसके बारे में डिस्कस किया था, तो आपको मेन जो कंक्लूडमेंट है वो यही तीन पॉइंट लिखने हैं। And these messages look authentic and attempt to get user to reveal their personal information. ये जो मैसेज है काफी ऑथेंटिक लगते हैं, आपको ऐसा लगेगा कि सच में ही बैंक से ही मैसेज आया है और काफी रियलिस्टिक होते हैं, ऑथेंटिक होते हैं, जो कि अटेम्प्ट करते हैं आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन को गैदर करने के लिए ताकि आपकी डाटा को स्टील कर सकें। While on the other hand, it is believed that phishing is an alternative spelling of fishing as in fish to information. Same जो मैंने आपको एग्जांपल दिया डायग्राम के थ्रू कि जो फिशिंग है वो वर्ड आया आपका फिशिंग से, एफ आई वाली से, तो इससे निकल के आया। इसका मेन मोटिव यही होता है कि साइबर क्रिमिनल जो होते हैं वो यूजर के डाटा को चुराने की कोशिश करते हैं। आप देख सकते हैं फिगर में अच्छे से। And the first documented use of word phishing is was in 1996। पहली बार इस वर्ड को 1996 में यूज किया गया था फिशिंग को। और बाकी यूनिट 1 में एंड सेकंड में भी हमने डिटेल में इसके बारे में डिस्कस किया है। तो यूनिट नंबर 3 में सिर्फ इतना ही। अब बात करते हैं हाउ फिशिंग वर्क्स। तो फिशिंग काम कैसे करता है।
इसमें फाइव स्टेप्स होते हैं जो कि क्रोनोलॉजिकल स्टेप्स होते हैं, सीक्वेंस वाइज हमें फॉलो करने पड़ते हैं। पहला जो स्टेप्स होता है वो है planning. Use mass mailing and address collection technique spammer. जो स्पैमर्स होते हैं, जो आपके साइबर क्रिमिनल्स होते हैं, वो मास मेलिंग करते हैं, यानी कि सेम तरीके का ईमेल एक साथ काफी लोगों को भेज सकते हैं। मान के चलिए एक बार में एक हजार लोगों को उन्होंने सेम ईमेल भेजा, एटलीस्ट उसमें से टेन भी रिप्लाई करेंगे और उसमें से कम से कम एक भी फिशिंग का शिकार होगा। तो उसमें इनको फायदा ही फायदा है, क्योंकि ये प्लानिंग करते हैं मास ईमेलिंग करके, यूजर को स्पैम करते हैं। दूसरा सेटअप, इनका दूसरा रहता है स्टेप जो है setup, email web page to collect data about the target. ये ईमेल और वेब पेज को सेटअप करते हैं in order to collect the data of the user. तीसरा रहता है इनका अटैक, प्लानिंग सेटअप के बाद ये अटैक करते हैं, जिसमें एक फोनी मैसेज भेजते हैं। फोनी मैसेज मतलब एक ऑथेंटिक मैसेज रहेगा टारगेट को लेकर के। चौथा रहेगा इनका कलेक्शन। अगर इनका अटैक भी कंप्लीट हो जाता है तो ये इंफॉर्मेशन को रिकॉर्ड करते हैं जो कलेक्ट करते हैं। फिफ्थ इनका रहता है identity theft and fraud. At last ये आपके डाटा को यूज करके आपकी आईडी का थेफ्ट करते हैं एंड आपके साथ फ्रॉड करते हैं, यानी कि आपकी इंफॉर्मेशन को यूज करते हैं कोई भी कमिट करने के लिए फ्रॉड या फिर कोई भी illegal purchase. Nowadays, more and more orga- organization institute provide greater online access for their customer, and hence criminals are successfully using phishing tech techniques to steal information and conduct ID theft at global level. आजकल क्या हो गया, सारी बैंक जो है और सारी इंस्टीट्यूशन, एसबीआई मान लो, एचडीएफसी मान लो, सब ऑनलाइन जो है पोर्टल प्रोवाइड करती हैं, इस जिससे कि इनकी फिशिंग की जो है पोटेंशियल है वो और बढ़ता जा रहा है, क्योंकि पहले ऑनलाइन यूजेस कम था, अब ऑनलाइन यूजेस ज़्यादा है, इसलिए फिशिंग जो है वो भी बढ़ती जा रही है। तो अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक जो है पासवर्ड क्रैकिंग की। ये भी आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंडिविजुअल टॉपिक है। अब पासवर्ड क्या होता है ये तो सब लोगों को पता है, पासवर्ड होता क्या है। पासवर्ड एक तरह से एक चाबी होती है, like a key to get an entry into computer system like a lock. एक तरह से चाबी होती है पासवर्ड किसी भी कंप्यूटर सिस्टम में एंटर करने की। मान के चलिए आपका कोई भी अकाउंट है, फॉर एग्जांपल फेसबुक पे लेते हैं, तो उसको लॉगिन करने के लिए आपको सबसे पहले अपना फ़ोन नंबर डालना पड़ता है या फिर ईमेल आईडी डालनी पड़ती है, उसके बाद आपको अपना पासवर्ड डालना पड़ता है। तो पासवर्ड एक तरह से चाबी है उस ताले की जिससे हम कंप्यूटर की सर्विसेज को यूज़ कर सकते हैं। तो पासवर्ड क्रैकिंग क्या होता है? पासवर्ड क्रैकिंग एक प्रोसेस होता है जिसमें हम पासवर्ड को रिकवर करते हैं किसी भी डाटा से जो कि स्टोर्ड होता है कंप्यूटर सिस्टम में। यूजुअली जो अटैकर्स होते हैं वो एक तरीका यूज करते हैं पासवर्ड को क्रैक करने के लिए, जो है repeatedly making guess for the password. Password का को लेकर के रिपीटेडली गैस करते रहते हैं, यानी तुक्का मारते रहते हैं, ये हो सकता है, ये हो सकता है, और अनटिल एंड अनलेस उनको सही पासवर्ड नहीं मिलता। काफ़ी सोफिस्टिकेटेड टेक्निक है ये, जो कि हम भी यूज़ करते हैं।
कई बार हम पासवर्ड भूल जाते हैं तो हम अपने पुराने जितने भी पासवर्ड होते हैं उनको डालकर गैस करते रहते हैं। तो पासवर्ड क्रैकिंग एक ऐसे प्रोसेस है जिसमें हम अपना पासवर्ड को रिकवर करने की कोशिश करते हैं किसी भी डाटा से जो कहीं भी स्टोर होता है कंप्यूटर सिस्टम में। तो इसका पर्पस क्या होता है? ऑल्दो ये जो टॉपिक है हमारा काफी बड़ा है पासवर्ड क्रैकिंग, बट मैंने Syllabus को ध्यान रखते हुए अगर ये सेवन मार्क्स में आया तो उसके हिसाब से ही इसका कंटेंट डिजाइन किया है। अगर इसको हम पढ़ेंगे तो काफी वाइड है, डीप टॉपिक है। इवन इस पे एक, एक सिंगल यूनिट भी बना सकते हैं हम पासवर्ड क्रैकिंग को लेकर के, अगर हम प्रैक्टिकली इसको यूज करें। लेकिन हमें Syllabus के हिसाब से चलना है तो उसका पर्पस क्या है? पर्पस है पहला टू रिकवर फॉरगॉटन पासवर्ड, जो भी मैंने आपको एग्जांपल दिया कि अगर हम कोई पासवर्ड भूल जाते हैं तो उसको याद करने के लिए। As an preventive measure by system administrator check for easily crackable password. कई बार ऑफिस में एक डीबीए होता है, डाटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर, जो खुद यूज करता है इस टेक्निक को ताकि कोई भी preventive as a preventive measure use करता है ताकि ये देख सके कि हमारे ही एम्प्लॉय ने ऐसा कोई पासवर्ड तो नहीं डाला जिसे हम इजीली क्रैक कर सकते हैं। एंड थर्ड पर्पज है to gain unauthorised access to system, किसी भी सिस्टम में अनऑथराइज एक्सेस लेने के लिए। अब जो यूज होता है वो टेक्निक होती है मैनुअल पासवर्ड क्रैकिंग, यानी कि अभी जो हमने बात की थी ना repeatedly making guesses for the password, same वही टेक्निक है। इसमें क्या करते हैं अटैकर्स खुद मैनुअली पासवर्ड डाल डाल के देखता है। पहला है फाइंड, इसके कुछ स्टेप्स होते हैं। Find a valid user account such as administrator guest. पहले तो इन्हें वैलिड यूजर ही फाइंड करना पड़ता है, ऐसा ना हो कि हम आईडी हमें आ, किसी की फेसबुक को वो करने वाले हम क्रैक, तो हो सकता है हमें आईडी पता ना हो, हम पासवर्ड डालते जा रहे हैं। तो हमें पहले ऑथेंटिकेटेड आईडी पता होनी चाहिए, ईमेल आईडी या फिर फोन नंबर। दूसरा इसमें स्टेप है create a link list of possible passwords. जितने भी पॉसिबल पासवर्ड हो, हो सकते हैं उसकी हम लिस्ट बनाते हैं। थर्ड इसमें स्टेप है rank the password from high to low probability. जिस पासवर्ड की प्रोबेबिलिटी आशंका में सबसे ज्यादा लगती है उसको सबसे पहले डाल के देखते हैं, जिसकी प्रोबेबिलिटी कम होती है उसको बाद में डालते हैं। Fourth, key in each password. Key in each password मतलब सब पासवर्ड डाल के देखो। Fifth, try again until a success password password is found, और उसमें ट्राई करते रहो अंटिल एक सक्सेसफुल पासवर्ड नहीं मिलता। तो ये एक मैनुअल तरीका है पासवर्ड क्रैकिंग का। और इवन जो पासवर्ड है कई बार गेस करा जाता है किस चीज की मदद लेकर, with the knowledge of user personal information, जैसे कि यूजर की पर्सनल इंफॉर्मेशन को लेकर भी। फॉर एग्जांपल हम बात करें।
अब हम पासवर्ड डाल सकते हैं ब्लैंक, हो सकता है हमारा पासवर्ड ब्लैंक हो, नॉन यानी कि। दूसरा द पासवर्ड, कुछ लोग जो रखते हैं पासवर्ड पासवर्ड ही रख लेते हैं, जैसे कि the words like password, passcode, admin, तो अपने नाम को भी रख सकते हैं। थर्ड है series of letter from the QWERTY keyboard, for example QWERTY. अगर आपने कभी लैपटॉप चलाया हो, लैपटॉप यूज करा हो, तो उसमें आप ऊपर की, अ, वो देखेंगे अल्फाबेट्स, तो वो Q W E R T होता है, तो इजीली रिमेम्बर हो जाता है, तो इसको ही पासवर्ड रख लेते हैं। फोर्थ, अपना खुद का नाम पासवर्ड रख लेते हैं, जैसे मेरा नाम ऋतिक है, तो हो सकता है मैं अपने लैपटॉप का पासवर्ड ऋतिक ही रख लूँ, जो कि इजीली गैसेबल है। Fourth, name of user, friend, relative, pet, मैं अपने फ्रेंड का, किसी रिलेटिव का, अपने पेट का नाम रख सकता हूँ। यूजर बर्थ प्लेस और डेट ऑफ बर्थ और रिलेटिव्स ऑफ फ्रेंड, हो सकता है मैं जहाँ पे, अ, बर्थ हुआ है मेरा, फॉर एग्जांपल मेरा गुड़गांव में बर्थ हुआ है, तो मैं हो सकता है अपना गुड़गांव ही रख लूँ। डेट ऑफ बर्थ मेरी जो है, मैं अपनी डेट ऑफ बर्थ रख लूँ। यूजर व्हीकल नंबर हो सकता है मेरी बाइक का नाम बाइक का नंबर जीरो फाइव फाइव एट है, तो मैं अपनी बाइक का नंबर ही पासवर्ड रख लूँ। मैं अपने office number, residence number, mobile number, कुछ मतलब अपनी इंफॉर्मेशन को रिलेटेड पासवर्ड रख सकता हूँ, जो कि इजीली क्रैकेबल होता है, इजीली गैसेबल होता है। या फिर मैं name of a celebrity who is considered to be an idol, या फिर कोई सेलिब्रिटी है या फिर कोई आइडल है, मान के चलो जैसे कि मैं विराट कोहली को अपना आइडल मानता हूँ फॉर एग्जाम्पल, तो हो सकता है मैं विराट कोहली का अपना पासवर्ड रख लूँ। तो ये ऐसे पासवर्ड है जो काफी इजीली गैसेबल होते हैं। कोई भी गुरु, जैसे स्पिरिचुअल गुरुज है जिसको मानते हैं, उसको हम अपना नाम रख सकते हैं पासवर्ड का। कई बार क्या होता है, अटैकर एक स्क्रिप्ट फाइल का यूज करता है, जो कि एक ऑटोमेटेड प्रोग्राम होता है, जो कि बार-बार अपने आप, देखो आप भी सोचो, अगर पासवर्ड आप बार-बार डाल के देखोगे तो कितना टाइम लगेगा, टाइम टेकिंग प्रोसेस है ना पासवर्ड को डालना। पहले आप, जैसे मेरा ही पासवर्ड है, पहले मैं डालता हूँ Hrithik R I T I के नहीं खुला, फिर मैं डालता हूँ अपना date of birth Hrithik two six नहीं खुला, तो काफी टाइम लगता है इन, इन चीजों को पासवर्ड डालने में। तो एक जावा स्क्रिप्ट की फाइल होती है जो भी ऑटोमेटेड प्रोग्राम्स होते हैं जिसमें उसको एक, अ, इंजेक्ट कर देता है, जिससे कि ऑटोमेटिकली बार-बार पासवर्ड डलते रहते हैं, हमें पता नहीं लगता। मतलब ऑटोमेटेड प्रोग्राम्स होते हैं जिससे अपने आप पासवर्ड डलते हैं। बट ये भी एक मैनुअल क्रैकिंग के अंदर आता है, ये ऑटोमेटेड क्रैकिंग नहीं होता, क्योंकि टाइम तो इसमें भी उतना ही लगता है, बस इतना है कि हमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। और जो हमारे जितने भी पासवर्ड्स होते हैं बैक एंड, देखो दो तरीके होते हैं, एक फ्रंट एंड होता है, एक बैक एंड होता है। आपने वेब डेवलपमेंट में भी पढ़ा होगा इसे अच्छे से। तो फ्रंट एंड जो हमें दिखता है, जिसमें हम गैस कर पाते हैं, जैसे मान के चलिए ये फिगर समझिए, ये पासवर्ड है, ये हमारा फ्रंट एंड है, इसमें हम पासवर्ड डाल रहे हैं कुछ भी, तो स्टार वगैरह बन के आएगा जो हमें नहीं दिखेगा, तो ये फ्रंट एंड होता है। लेकिन ये जो डाटा हमारा जाता है वो बैक एंड पे जाता है, क्योंकि पासवर्ड जो होते हैं वो हमारे डाटाबेसेस पे स्टोर्ड होते हैं, वहाँ से पासवर्ड वेरिफिकेशन होता है। अगर ये मैंने पासवर्ड सही डाला होगा तो मेरे को next page by threads, by using the functionality of threads, जो कि, अ, काफ़ी, अ, सोफिस्टिकेटेड कंसेप्ट है थ्रेड्स का। अब आप नेक्स्ट सेमेस्टर में ऑपरेटिंग सिस्टम पढ़ोगे तो उसमें थ्रेड्स के बारे में आप समझोगे, तो उससे जो हमारा, अ, पासवर्ड, अ, वेरीफाई होता है तब हमें नेक्स्ट पेज का जो एक्सेस तब मिलता है। To ensure confidentiality of password, the password verification data is usually not stored in a clear text format. अब जो है कॉन्फिडेंशियलिटी बना के रखने के लिए, प्राइवेसी बना के रखने के लिए जो पासवर्ड है वो एक क्लियर फॉर्मेट में नहीं, अ, स्टोर होता है डाटाबेस में, जो कि होता है एक इनक्रिप्टेड फॉर्म में, जिसको हम और आप नहीं पढ़ सकते अनटिल अनलेस जब तक हम उसको डिक्रिप्ट नहीं करेंगे। तो काफ़ी सारे पासवर्ड क्रैकिंग टूल्स होते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया ना, ये स्क्रिप्ट फाइल्स होती हैं, तो काफ़ी सारे टूल्स होते हैं जैसे कि डिफॉल्ट पासवर्ड, केन एंड एबल। सबसे फेमस टूल है जॉन द रिपर, ये काफ़ी यूज होता है पासवर्ड को क्रैक करने के लिए, जॉन द रिपर। तो इसको आप नाम ध्यान रखना, ये नाम मुझे भी पता था पहले से और काफ़ी बार मैंने यूज भी किया है पर्सनल लेवल पर। T S C Hydra, air crack N G, L Crack, air snoff, solar wind, speed dump, password dump, rainbow crack, Brutus, ये काफ़ी सारे टूल्स हैं पासवर्ड को क्रैक करने के लिए, इसकी नॉलेज होनी चाहिए आपको। बाकी password cracking attacks can be classified into three categories. ये जो अटैक्स होते हैं पासवर्ड क्रैकिंग के तीन तरह में डिवाइड होते हैं। सिमिल सेम मैंने बोला ना, अगर हम इसे पढ़ना चाहें डिटेल में, डीप में, तो काफ़ी ज़्यादा डीप टॉपिक है ये, बट हमने अपने Syllabus के हिसाब से सेवन मार्क्स के हिसाब से इसको डिजाइन किया है। अगर आपसे टू मार्क्स में क्वेश्चन आता है पासवर्ड क्रैकिंग, तो आप ये तीन पॉइंट लिख देना, बाकी पर्पस लिख देना, मोर देन इनफ है। अगर सेवन मार्क्स में आता है क्वेश्चन, ये देखो हमने, हमें दोनों तरीके से लेके चलना है, हमें दोनों पर्सपेक्टिव से अपने एग्जाम के प्रिपरेशन करनी है। अगर टू मार्क्स में आएगा तो आपको three point more than enough है, सेवन मार्क्स में आएगा तो आपको पासवर्ड क्रैकिंग की डेफिनेशन, इसका पर्पस, इसका स्टेप्स, उसके बाद इसके गेस्ट जो होते हैं टर्म्स वो, और, और ये सब चीजें आपको लिखनी पड़ेंगी। अगर सेवन मार्क्स में आएगा तो तीन टाइप के अटैक कैटेगरीज होती है, पहली ऑनलाइन, ऑफलाइन, तीसरी नॉन इलेक्ट्रॉनिक। तो इनके बारे में आपको समझा देता हूँ, मैंने नोट्स में लिखा नहीं है। ऑनलाइन अटैक्स काफ़ी इजी है, जैसा आपको नाम से समझ में आ रहा होगा कि ऑनलाइन हम ट्राई करते हैं चीज़ों को गैदर करने की, इन्फॉर्मेशन को एक्वायर करने की। ऑफलाइन क्या है, हम लोगों से खुद जाकर के इंटरोगेट कर सकते हैं उनके पासवर्ड ऑफलाइन। जैसे मैं अपने दोस्त से पूछ सकता हूँ तेरा पासवर्ड क्या है, कुछ मुझे हिंट दे दे। ऑनलाइन हो सकता है हम किसी स्पैम का यूज़ करके उनका इन्फॉर्मेशन गैदर करें। फिशिंग टेक्निक भी यूज़ करते हैं हम कई बार पासवर्ड को क्रैक करने के लिए। और थर्ड है आपका नॉन इलेक्ट्रॉनिक्स अटैक, जो कि मैंने एग्जांपल दिया था, social engineering, shoulder surfing, dumpster diving.
तो सोशल इंजीनियरिंग में कॉल करके हम उसे डिसीव करते हैं। डिसीव मतलब बेवकूफ़ बनाना कि हम ऑफिशियल बोल रहे हैं, हमें पासवर्ड दीजिए। शोल्डर सर्फिंग बहुत ईजी है, किसी कोई अपना पासवर्ड डाल रहा है हम उसको देख लें। और डम्पस्टर डाइविंग, कोई अपना पासवर्ड को लिख करके कहीं फेंक देता है, फिर अपने डाटा को कहीं स्टोर कर देता है, तो वहाँ से हम उसके पासवर्ड को एक्सेस कर सकते हैं। हम्म। तो जो पासवर्ड होते हैं वो तीन तरह के होते हैं, आपने डाल के भी देखे होंगे या कई बार आपने नई आईडी बनाई होगी अपनी ईमेल पे, जीमेल पे, तो आपको ये सब चीज़ें पता होंगी ये क्या होता है, strong password, weak password and random passwords. तो अगर ये इस पे लिखना चाहें तो हम काफ़ी सारे कंटेंट भी लिख सकते हैं। और ये बात याद रखना, तीन कैटेगरीज जो मैंने आपको एक्सप्लेन करी है इनको प्लीज़ एक्सप्लेन करना, अगर ये सेवन मार्क्स में आ जाएगा। और अनटिल अनलेस आप इसमें नाम भी लिखे आओगे तो मोर देन इनफ है। Strong passwords, weak password and random password. तो जैसे कि हम इस फिगर में दोबारा आइए, जीमेल पे हम अपनी आईडी बनाते हैं, उसमें पासवर्ड डालते हैं, तो खाली हम अल्फाबेट्स का यूज करते हैं तो जो आता है हमारा वीक पासवर्ड आता है। अगर हम अल्फा न्यूमेरिक को यूज करते हैं तो हमारा पासवर्ड मीडियम आता है। अगर हम alpha numeric plus special character को यूज करते हैं तो हमारा पासवर्ड स्ट्रॉन्ग आता है। होपफुली आप ये मेरा पॉइंट समझ पा रहे होंगे। आ, जैसे कि मैं आपको एग्जांपल और देता हूँ, जैसे कि हम मैं खाली यूज कर रहा हूँ अपने पासवर्ड में ऋतिक, तो मेरा पासवर्ड बहुत ज़्यादा वीक है, कोई भी इसे क्रैक कर सकता है। अगर मैं अपना पासवर्ड यूज कर रहा हूँ विद नंबर, मान के चलो आई टेक ट्वेंटी सिक्स, तो ये मेरा पासवर्ड मीडियम है। अब मैं यूज कर रहा हूँ आई टेक हैश ट्वेंटी सिक्स, तो इसमें सब कुछ आ गया, तो ये मेरा पासवर्ड स्ट्रॉन्ग है। इसमें खाली अल्फाबेट्स हैं, ये अल्फा न्यूमेरिक है, इसमें alphabets plus one special character है। जैसे कि आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, ये आपका वीक पासवर्ड है, ये आपका स्ट्रॉन्ग पासवर्ड है। देखिए इस ये वीक जो होता है इजी टू रिमेम्बर होता है, स्ट्रॉन्ग जो होता है डिफिकल्ट टू रिमेम्बर होता है। और कई बार हमारे एक थर्ड टाइप का आता है रैंडम पासवर्ड, जिसमें से भी हम काफ़ी सारी साइट्स को यूज कर कोई भी रैंडम पासवर्ड जनरेट करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ninety five U four equals to P, का कोई लिटरल मीनिंग नहीं है, इसको रैंडम पासवर्ड बोलते हैं। एंड स्ट्रॉन्गेस्ट पासवर्ड होता है आपका रैंडम पासवर्ड। अब बात करते हैं netizens should practice password guidelines to avoid being victim of getting their personal. Netizens कौन होते हैं आप लोगों को पता होगी, स्टिल आपको नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। ये जो वर्ड है हमारा इंटरनेट प्लस सिटीजन से मिलकर बना है। ऐसे जो लोग जो इंटरनेट पर अपना टाइम स्पेंड करते हैं उनको नेटिजन्स बोलते हैं। तो उनको पासवर्ड की गाइडलाइंस को बार पढ़ना चाहिए ताकि उनका पासवर्ड जो है हैक ना हो। पासवर्ड की गाइडलाइंस बेसिकली यही जो मैंने आपको बताई है, स्ट्रॉन्ग, वीक, मीडियम वाली, ये सब इंपॉर्टेंट है। आप चाहो तो इस फिगर को ड्रॉ भी कर सकते हो। बाकी जो मैंने गाइडलाइंस आपको वर्बली बताई हैं उन्हें भी आप याद कर सकते हो। अ, बाकी इस टॉपिक में मोर देन इनफ है। अभी इस वीडियो में हमने दो टॉपिक अपने पढ़े हैं, what is phishing and how phishing works, and दूसरा मेन टॉपिक Password Cracking, इसके टाइप्स, मैनुअल पासवर्ड, इसके स्टेप्स और इसके पासवर्ड्स के टाइप। तो आने वाली लेक्चर में हम पढ़ेंगे की लॉगर्स, and spyware, जो कि एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। एंड अगर आपको मेरी Video पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को जरूर दबाएँ। और स्टिल आपको कोई डाउट हो तो आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं at my personal number. While on the other hand अगर आपको नोट्स, uh, लेने हैं तो नोट्स आपको कमेंट बॉक्स में स्टेप्स मिल रहे होंगे, तो आप नोट्स को कैसे एक्सेस कर सकते हैं। Uh, बाकी Video देखने के लिए धन्यवाद। uh, अगर आपको Video अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। अगर आपको कोई डाउट हो तो Video पर कमेंट करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन दबा के रखें। Thank you.